दोस्तों, बॉलिवुड में एक से बढ़कर एक स्टार किड्स आए, जिनमें कुछ लोग ऐसे हैं जिनको एक्टिंग अच्छे से आती थी, तो कुछ लोग एक्टिंग में जीरो थी लेकिन इन सभी का एक्टिटूड ऐसा होता है, जैसे कि ये किसी भगवान के अफ़तार हो, एक्टर चाहे कैसा भी हो, स्टार किड हो या नॉन स्टार किड, अगर उसमें एगो और एक्टिटूड है, तो उसकी बुराई होगी ही, भले ही वो एक्टिंग में कितना भी ये एक्ट्रिस है काजूल, काजूल एक फिल्मी परिवार से बिलॉंग करती है, काजूल का जन मुह था पांच अगस्त 1974 को, मुंबई महराश्ट्र में, काजूल की मा का नाम तनूजा है, जो की एक एक्ट्रिस है, पिता का नाम सोमो मुखर जी, जो की एक फिल्म में ही मौत हो चुकी है, काजूल की एक छोटी बेन है, जिसका नाम है तनीशा, वो भी एक एक्ट्रिस है, काजूल की मौसी का नाम नूतन है, वो भी एक उम्दा एक्ट्रिस थी, काजूल की नानी और पर नानी भी फिल्मों से जुड़ी हुई थी, इसके अलावा पिता की तरफ से रिष्टिदारों की बात की जाए तो काजूल की दोनों चाचा, फिल्म डारेक्टर और प्रोड्यूसर है। महीं काजूल के नाना और दादा दोनों भी फिल्म मेकस रह चुके हैं। रानी मुखजी, शर्बानी मुखजी जो की अक्रिस्स हैं वो दोनों भी काजुल की कजिन है, पेल्म डिरेक्टर आयान मुखजी भी काजुल का कजिन लगता है, यानि काजोल की माँ और पिता की तरफ से ज्यादा तर रिष्टेदर फिल्मों के कारूबार से ही जुड़े हुए हैं यही करण था कि काजोल को बच्पन से ही फिल्मी महौल मिला था काजोल पढ़ाई में बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी और वो हमेशा से एक एक्ट्रिस बनना चाहती थी काजोल की शुरुआती पढ़ाई बोर्डिंग स्कुल से हुई थी और उसे बच्पन से ये डान्स का काफिज ज्यादा शौक था काजोल जब 10th क्लास में थी तब ही उसकी माँ उसके लिए एक फिल्म डिरेक्ट करना चाहती थी जिसमें काजोल को लांच किया जाना था फिल्म शुरू भी हो गई थी लेकिन फिल्म की कुछ दिनों की शूटिंग के बाद फिल्म को किसी वज़े से बंद कर दिया गया इसके बाद साल 1990 में ही जब काजोल 16 साल की थी तब ही उसे राहूल रवेल की फिल्म बेखुदी मिल गई फिल्म बेखुदी के समय काजोल 10th क्लास की स्टूडेंट थी और वो गर्मियों की छुटिया में घर पर आई हुई थी तब ही उसे फिल्म बेखुदी मिल गई इस फिल्म में काजोल के उपोजिट कमल सरदाना लीड रोल में था काजोल को अपनी पहले फिल्म घर बैठे बिठाय मिल गई तो इसने अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी काजोल के एजुकेशन की बात की जाए तो काजोल सिर्फ 9th क्लास पास है इससे आगे उसने पढ़ाई नहीं की फिल्म बेखुदी बनी और बॉक्स आफिस पर फ्लॉप साबित हुई इसके बाद साल 1993 में काजोल ने फिल्म बाजीगर में शारुक खन के साथ काम किया और पहली बार काजोल ने सपलता का सौध चक्षा बाजीगर एक बड़ी हिट मुवी थी और इसी फिल्म के बाद काजोल रात ओराद पॉपिलर हो गई थी इसके बाद काजुल और शारुक खान ने एक साथ कई फिल्मों में काम किया और करियर में आगे बढ़े इन्ही दिनों ये खबरे भी मीडिया में आने लगी थी कि काजुल और शारुक खान का अपैर चल रहा है हाला कि इन दोनों ने कभी भी स्वीकार नहीं किया कि ये दोनों रिलेशन्शिप में है लेकिन इन दोनों की बॉर्णिंग ऐसी थी कि ये लोगों की नजरों में सबसे ज़्यादा आने लगी थे और लोगों के चाचा का विशय बन गए थे शारुक खान के बाद काजूल का अफैर चला साउथ एक्टर कार्तिक के साथ कार्तिक और काजूल दोनों लगभग दो साल तक साथ रहे और उसके बाद इन दोनों का रिश्टा भी तूट गया काजूल की फिल्मी करियर की बात की जाया तो काजूल ने बाजिकर के बाद ये दिल लगी करन अर्जुन हल चल और दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे जैसी सुपरेट फिल्मों में काम किया काजूल की जोड़ी को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता था शारुक खान के साथ, काजूल हिंदी फिल्मों में अच्छा काम कर रही थी कि तभी उसने तमिल फिल्मों में डेब्यू करके सब को चौका दिया, साल 1997 में काजूल ने तमिल फिल्मों में डेब्यू कर लिया, साल 1997 में काजूल ने बाबी देल के साथ फिल्म गुप्त में हाला कि इन दोनों का अफैर बहुत कम समय कले ही रहा था और इसकी चाचा भी कापी कम समय कले हुई थी बाबी देवल के बाद काजूल की लाइफ में आया अजय देगण अजय देवल की सबसे पहली मुलाकात हुई साल 1995 में फिल्म हलचल और गुंडा राज के दोरान लेकिन उस समय इन दोनों के बीच कोई अपैर नहीं हुआ था उस समय ये दोनों अच्छे दोस्त थे लेकिन बाबी देवल के बाद काजूल और अजय देगण एक दूसरे के नसदी काते गये और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगी इसके बाद 1999 में अजय और काजूल ने शादी कर ली अजय देवल के एक लागा ने एक बर इंटिर में बताया था कि इनकी शादी में ज्यादा ताम जाम नहीं हुआ था इनकी शादी उनके घर की छट पर हुई थी वो घर के बेडरूम से निकल कर छट पर गए और फिर शादी के बाद वापस बेडरूम में लौट आए शादी के बाद इनके दो बच्चे हुए शादी के बाद काजोल ने फिल्मों में काम करना कम कर दिया था और साल में एक या दो फिल्में ही करती थी काजोल ने 1999 तक लगातार काम किया था काजोल कभी भी एक बहतरी नेक्टरिस नहीं थी उसकी एक्टिंग हमेशा एवरेज रही है काजोल ने जितनी भी फिल्मों में काम किया है एक दो फिल्मों को छोड़कर सभी मेल सेंट्रिक फिल्मे थी काजोल का रोल उनमें ज्यादा बड़ा नहीं होता था और नहीं ज्यादा दमदार होता था लेकिन फिर भी काजोल का attitude ऐसा होता था जैसे पूरी फिल्म उसी के character पर आधारित हो काजोल बहुत ही घमंडी और बत्तमीज औरत मानी जाती है और कभी किसी से सीधे मूबात नहीं करती सिर्फ काजोली नहीं काजोल की मा तनूजा भी काजोल की तरह एक घमंडी औरत है काजोल काफी मूफट एक्टरस मानी जाती है वो किसी के भी बेज़ती करने से बास नहीं आती काजोल के इसी व्यवार की वज़े से उसके हाथ से कई बड़ी फिल्में निकल चुकी है जिन में वीर जारा और चलते चलते भी शामिल है काजोल अपने कमपट जोन में रहना ज्यादा पसंद करती है काजोल शुरू से ही चुगल खोर औरत करन जोहर ग्रूप का हिस्सा रही है वो करन जोहर की ज्यादा तर फिल्मों में दिखाई देती थी चाहे लीड रोल में या गैस्ट रोल में लेकिन फिल्म शिवाय और ऐ दिले मुश्किल रिलीस के समय अजय और करन जोहर में विवाद हो गया था जिससे इन दोनों की दोस्ती कुछ समय के लिए टूट गई लेकिन कुछ समय बादी काजोल ने आंटी करन जोहर से पिर से दोस्ती कर ली जबकि अजय देवगन आज तक करन जोहर को अपना दुश्मन ही मानता है काजोल करन जोहर ग्रूप का हिस्सा रही है और यही वज़ा रही है कि काजोल करन जोहर की पार्टियों में भी हिस्सा लेती रही है काजूल की पार्टीज में कई बार नशे में धुत तहालत में फोटो सामने आती रही है काजूल काफी ज्यादा ड्रिंक करती है और अगर ड्रक्स भी लेती हो तो कोई हैरानी की बात नहीं है क्योंकि करण जोर के ग्रूप में हर शक्स ड्रक्स लेता ही है शादी के बाद काजूल ने बहुत कम फिल्मों में काम किया है लेकिन कहा जाता है कि काजूल और शारुक खान की बार्णिंग से अजय देवगन भी काफे ज़्यादा नाराज रहता था शादी के बाद अजय देवगन ने काजूल को शारुक के साथ काम करने से मना कर दिया था लेकिन काजूल ने अपने डूपते करियर का हवाला देकर शारुक खान के साथ काम करने की परमीशन ले ली थी काजूल ने शारुक के साथ कभी खुशी कभी गम मायनेमिस खान और दिल वाले जैसी पिल्मों में काम किया है शादी के बाद काजुल जितनी अपनी पिल्मों की वज़े से चर्चा में रहती है उतना ही वो अपनी व्यवार की वज़े से भी चर्चा में रहती है काजोल ने एक बर गुसे में अपनी एक फैन को थपड़ भी मार दिया था उस फैन की गलती इतनी थी कि वो काजोल के साथ एक पोटो लेना चाहती थी जो काजोल को पसंद नहीं आया और काजोल ने थपड़ मार दिया ये काजोल की शादी से पहले का मामला है काजल इतनी बड़ी एक्टरिस नहीं जितनी बड़ी वो घमंडी और बत्तमीज है यही कारण है कि वो अपने एहंकार के वज़े से हामेशा चाचा में बनी रहती है काजल के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट में आप भी अपनी बात अपनी राइज जरूर रखें वीडियो को लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट भी जरूर दिखाएं चैनल को सब्सक्राइब कर चैनल के साथ जड़कर हमारी आवास बने